बांगलादेश में अभी भी हाल सुधरे नहीं है लेकिन इन सब के बीच सवाल भी उठने लगे है कि क्या शेख हसीना जेल जाने वाली है क्योंकि शेख हसीना अभी भी भारत में रह रही है भारत में हैं शेक हसीना और माना जा रहा है कि उनकी मुश्किले बढ़ गई हैं ये इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि पूर प्रिदार मंतरी पर हत्या का केस दर्ज किया गया है और ये किसने दर्ज करवाया है वो भी सुन लीजे हिंसक जड़प में एक किरानी की दुकानदार है शेक हसीना पर इसमें हसीना समित 6 लोगों पर हत्या के आरोप लगे हैं पहले भी उन पर हत्या के आरोप इसे तरीके से लगते रहे हैं बांग्रदेश के कोट में इस मामले की सुनवाई हुई है इस मामले की सुनवाई में अब कोट की तरफ से कहा गया है कि शेक हसीना क की ग्रफतारी हो सकती है ये बड़ी बात है फिलाल हसीना गाजियावाद के सेफाउस में मौजूद है ये भी आपको बता दे अभी भी वो भालत में ही मौजूद है और इधर खबर सामने आ रही है अगर तला से जहां सूला बांगला देशों को ग्रफतार किया गया है इनमें ये बताया जारा है कि पहलाए शामिल है और तीन संदिक्द भी पकड़े गए हैं जो कि संदिक्द गतिविधी में संलिप्त पाए गए था तो ये तस्मीर सामने आई है जहां सोला ये बांगला देशी पकड़े गए है फिलहाल वहां के जो अधिकारी है उन्होंने इनको पकड़ लिया है और आब आगे जाच परताल की जा रही है बांगला देश में हिंस वो अब जहां पर जाने वाले फॉरंसिक टीम भी सिबिया के साथ जाएगे और वहां पर सबूत जुटाया जाएगा तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं देखें सिबिया के टीम कोलकता पहुंच गई क्योंकि छानबीन के जिम्माज सिबिया को सौंप दिया गया है हाई को कि फटकार के बाद अब ये केस पूरी तरह से सीबिया से माल रही है आज केस हेंड़ोबर कर दिया गया है सीबिया को उसके बाद अब सीबिया के टीम जो है जहांपर क्राइम हुआ था जो घटना से वहां पर जाएगी फॉरंसिक टीम को लेकर वहां से सबूत जुटाए जाएंगे तो सिब्याई का टीम कोलकता पहुंच गई है आप मामले के चानवीन और तेज हो जाएगी कोलकता रेप मडर मामले की हर एक तस्वीर आपको बता रहे हैं सिब्याई का टीम पहुंच चुकी है कलकता हाइकोट की तरफ से यह कहा गया था कि की सीब्याई की टीम पहुंचने वाली है लेकिन यह केस तरीके से आगे बढ़ने वाला है सबसे पहले सी अपको पूरे केस डायरी सोप दी जाएगी और आजे सरकार भी जितने रिकॉर्ड्स है वो सौप देगी उसके बाद सीवे अपने काम में जुटेगी कलकता हाई कोट ने कल बीते दिन ये कहा कि मामला इतना गंभीर है इतना विभत्स है कि इस मामले में आप तक कलकता पुलिस पाच दिन हो चुके हैं किसी तरका कोई अरुपी से बात करी जिसका नाम संजे रॉय है आज आरजिकर अस्पताल में जाकर पहुची गी और जिस समिनार हॉल के अंदर इस पूरी घटना को अंजाम दिया गया था वहाँ पर जाकर एक-एक सबू जुटा कर कड़ियों को जोड़ने का पूरा प्रयास किया जाएग साथ ही आपको बता दें जो परिवार के लोग है पिडिता के परिवार मातपिता उनका रोरो कर बुरा हाल है उनका कहना है कि पुलिस पर हमें पूरी तरह से शक है पहले दिन से विश्वास नहीं है दिली से CBI अपसरों की टीम पहुची कोलकाता आज़े की अस्पताल जाएगी CBI की टीम ट्रेनी महला डॉक्टर केस की करेगी जाच जमु कश्मीर के डोडा में सुरक्षा बलो का ओप्रेशन जारी, सुरक्षा बलो ने चार पाकिसानी आतंकबादियों को गेरा आतंकियों सुरक्षा बलो के बीच गोली बारी जारी यूपी के कुशी नगर में पुलिस और बदमाशों के बीच मुटभेड, मुटभेड में 25,000 का इनामी बदमाश की रफ्तार अबाया तमंचा तीन, जिन्दा कार्थूस और वाइक बरामत यूपी के बुलंद शेहर में पुलिस और गौत तसकरों के बीच मुटभेड, गोली बारी के दौरान एक तसकर के पैर में लगी गोली, दूसरे तसकर ने खुद को सरेंडर किया यूपी के मद्रा में पुलिस और बदमाशों के बीच मुटभेड हो गई जहां फाइरिंग के दौरान दो बदमाशों के पैर में लगी गोली, मौके से पुलिस ने बरामत के सोने चान्दी के अबूजिशन और जिन्दा कार्थूस पटना में बदमाशों के होसले बुलंद, दबंगों ने डेरी बूत का संचालिक को मौत के घाट उतार दिया, बुली मारकर मौके से फरार हुए बदमाश, छानबीन कर रही है पुलिस अगर तरह रेलवे स्टेशन पर पकड़े गए 16 बांगला देशी नागरिक, 13 पुरश्च और तीन बहिलाएं शामिल जिसमें गिरतार किये गए लोगों में से तीन व्यक्कियों की पहचान अबायद अगती विदियो में शामिल होने की रूप में हुई है यूपी में नकल के खिलाब बड़ा अक्षन, डियल एडी परिशा में नकल गिरोग पर शिकन जा, आजमगर से पकड़े गए 12 नकल गिरोग सदर से चापे मारी में 18 लाग कैश्च वरामत सेंटर का प्रिंसिपल भी गिरफतार किया गया सुनभदर में दबंगो के होसले बुलंद हाथ पर बांद कर यूप की डंडे से पिटाई की गई यूप को कमरे में बंद कर मारने पिटे का वीडियो भी वारल हो गया गुजरात के अम्रेली में दो कुतों और शेरों के बीच बिडंत हो गई सोचल मीडिया पर वारल हुआ ये वीडियो स्वतंतरता दिवस से पहले चिनाब नदी पर दुनिया के सबसे उचे रेल्वे पुल पर निकाली गई तिरंगा रैली 750 मीटर लंबे तिरंगे के साथ ये रैली निकाली गई बड़ी संख्या में स्कूली जातर तिरंगा रैली का हिस्सा बने दिली में स्वतंतरता दिवस समारों से पहले सुरक्षा की गई है कडी सरोजनी नगर मार्केट में बढ़ाई गई सुरक्षा व्यवस्था जमु के अकनूर में 15 अगस्त के मद्यनजा सुरक्षा कुले का रालाट बियेस्था की महिला जवानों ने बॉर्डर पर मोर्चा संभाला जमु कश्मीर के अनंतनाग में मार्तंड सूरे मंदर पहली बार तिरंगे से जगमगाया अठतरवेश वतंतरता दिवस के मौके पर तिरंगे की रोष्णी से जगमग दिखा अठतरवेश वतंतरता दिवस से पहले दिल्ले में राश्पति भावन और संसत भवन को रंग बिरंगी रोष्णी से सजा गया वीडियो में दोनों भवन रात गंदेरी में चमकते हुए नजर आए यूपी के विरोजबाद में पुलिस कर्मियों ने निकाली तिरंगा यात्रा हर घर तिरंगा अभियान के तहट निकाले गई तिरंगा यात्रा रैली 1947 में भारत के विभाजन पर यूपी के मुख्यमंत्री योगिया अधितनात का च्विट लिखा राजिंतिक स्वार्थ कली विभाजन के त्रासदी की ओर धकिला गया था दीश कन्नौज रेप कांड के आरोपी सपनिता नवाब यादब की बढ़ेगी मुश्किल मेडिकल रिपोर्ट में रेप की वुष्टी के बाद गंभीर धाराएं बढ़ानी के निर्देश दिये गए कन्नौज की पेड़ता का जिला कोर्ट में बयान दाज मैस्ट्रेट के सामने दर्श करा गया बयान आज पॉक्सो कोर्ट में सुनवाई कोलकाता में महिला हत्याकान को लेकर देश शिभर में उबाल यूपी में गोंडा की सड़कों पर दिखा डॉक्टरू का विरूद निकाला ग्या कैंडल मार्च बंगलादेश के अल्प संख्यकों पर लगातार हमलों के बीच एक और हिंदू मंदर और घर में आग लगा दी गई रात आट बजी के करीब उपद्रवियों ने मुकल चंद्र रॉय के घर और मंदर पर हमला कर दिया अंतरिम सरकार प्रमुक मुहम्मद यूनुस के आवास के बार हिंदू समुधाय के लोगों ने प्रदर्शन किया अयुद्धा मंदिर के तस्वीर वाला पोस्टर लेकर प्रदर्शन किया गया अमार माटी हमरो मा ऐसे चलबोना के लगाए गए नारे रूसर यूकरेन के बीच जंग जारी यूकरेनी सेनकों ने रूस में घुसपैट की यूकरेनी सेना ने रूस की सेना पर किया हमला हमले की नई तस्वीरे भी सामने आई झाल